Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कवर कराऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइजेस। जैसा कि आप देखते होंगे, हर एक पेपर में यहाँ से एक सवाल ज़रूर आता है और जिन लोगों का सात तारीख से दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम है, मुझे पूरी उम्मीद है यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में भी आएगा। तो मैं 2020 के अंदर जो सारी डिफेंस एक्सरसाइज हुई वो तो कवर कराऊंगा ही, उसके साथ साथ मैं आपको और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें भी कवर कराऊंगा। जैसे सबसे पहले अजय वारियर। अजय वारियर जो है ये भारत और यूके के बीच में होने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है और ये यूनाइटेड किंगडम यूनाइटेड किंगडम के अंदर हुआ था, यानी कि ब्रिटेन में हुआ था। इंद्रधनुष की बात करता हूँ तो इंद्रधनुष जो है ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है, भारत भारतीय वायुसेना करती है ब्रिटेन वायुसेना के साथ, इंडिया और ब्रिटेन के बीच में ही होता है और इस बार ये गाजियाबाद में हुआ। अगर मैं बात करूं गरुड़ की, यहाँ पर दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, गरुड़ और गरुड़ शक्ति, क्योंकि हमें ज़्यादातर एक ही याद रहता है, लेकिन यहाँ पर पेपर में ये थोड़ा कंफ्यूज करते हैं, क्योंकि गरुड़ जो है वो भारत और फ्रांस के बीच में होने वाला एक एयरफोर्स एक्सरसाइज है, वहीं पर गरुड़ शक्ति जो है ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में होने वाला एक सैन्य अभ्यास है। तो याद रखिएगा, अगर गरुड़ पूछता है तो भारत और फ्रांस होगा और गरुड़ शक्ति पूछता है तो भारत और इंडोनेशिया होगा। एक्योवेरिन की बात करें तो ये भारत और मालदीव के बीच में होने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, एक्योवेरिन भारत और मालदीव। जायद अल बहर की बात करते हैं तो जायद अल बहर जो है ये भारत और कतर के बीच में होने वाला एक सैन्य अभ्यास है, जायद अल बहर भारत और कतर। सिटमैक्स एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है, तीन देश मिलकर करते हैं सिटमैक्स, S for Singapore, I for India, T for Thailand. तो सिटमैक्स जो है ये सिंगापुर, भारत और थाईलैंड के बीच में होने वाला एक युद्ध अभ्यास है। मालाबार अभी नवंबर में स्टार्ट हुआ। भारत, अमेरिका और जापान, अक्सर ये सिर्फ तीन देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन इस बार भारत के कहने पर ऑस्ट्रेलिया ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। भारत ने इसको निमंत्रण दिया था और ऑस्ट्रेलिया ने भी इस बार इसमें जो क्या है क्या है पार्टिसिपेट किया। ये हिंद महासागर में हुआ है। भारत की तरफ से इसमें विक्रमादित्य युद्धपोत ने भाग लिया और अमेरिका का सबसे शक्तिशाली या फिर बोल सकते हैं आप पूरे वर्ल्ड का सबसे शक्तिशाली जो युद्धपोत है निमित्ज, उसने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है और ये इस युद्ध का आकर्षण भी रहा निमित्ज। नेक्स्ट है समुद्र शक्ति। समुद्र शक्ति भी जो है ये भारत और इंडोनेशिया के बीच में होने वाला एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। अच्छा, आपने देखा होगा यहां पर मैंने आपको बताया गरुड़ शक्ति, शक्ति लगा तो इंडोनेशिया आया, ठीक है, यहां पर आपको शक्ति मिला तो इंडोनेशिया आया। और समुद्र शक्ति जो है ये एक नेवल एक्सरसाइज है, भारत और इंडिया की नेवी के बीच में होने वाला युद्ध अभ्यास, नेवी एक्सरसाइज है समुद्र शक्ति। सिन्यू मैत्री की बात करते हैं, ये भारत और जापान के बीच में एक एयरफोर्स एक्सरसाइज है, सिन्यू मैत्री भारत और जापान। पासेक्स इसी साल हुआ था भारत और अमेरिका के बीच में, और आपको याद होगा बंगाल की खाड़ी भारत और अमेरिका के बीच में हुआ था पासेक्स।
सहयोग काजिन, ये चेन्नई में हुआ, भारत और जापान के बीच में, चेन्नई में सहयोग काजिन, ठीक है, भारत और जापान के बीच में होने वाली एक नेवल एक्सरसाइज है। असीम अल बहर जो है ये भारत और ओमान के बीच में हुआ और ये इस बार गोवा में हुआ था, भारत और ओमान के बीच में हुआ है नसीम अल बहर। संप्रीति की बात करें, ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है और इसी के साथ एक और एक्सरसाइज हुआ था बोंगो सागर, ये भी भारत और बांग्लादेश के बीच में हुआ, बोंगो सागर और भारत और बांग्लादेश के बीच में, और बोंगो सागर भी। ये जो संप्रीति है ये नोवा एडिशन था, मेघालय में हुआ, मेघालय के उनोई में, और बोंगो सागर जो है ये भारत और बांग्लादेश में हुआ, कहां पर? बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी के साइड। शक्ति बात करें, भारत और फ्रांस के बीच में होता है शक्ति एक्सरसाइज, भारत और फ्रांस, ये जो है एक मिलिट्री एक्सरसाइज है। मैत्री भारत और थाईलैंड के बीच में होता है। सूर्य किरण भारत और नेपाल के बीच में होता है सूर्य किरण। वहीं पर अगर हम बात करें नोमैडिक एलिफेंट, ये भारत और मंगोलिया के बीच में होता है, SSC इसको बहुत पूछता है। और इस बार जो सबसे ज़्यादा अभी 2020 में एग्जाम्स हुए हैं उनमें सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाली एक्सरसाइज रही है संप्रीति। कौन सी? संप्रीति, भारत और बांग्लादेश के बीच में मेघालय में जो हुई। युद्ध अभ्यास की बात करें तो ये भारत और अमेरिका के बीच में होता है, मिलिट्री एक्सरसाइज है ये भी। वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच में होता है। धर्म गार्जियन ये भारत और जापान के बीच में होने वाली एक एक्सरसाइज है, धर्म गार्जियन। युद्ध अभ्यास भारत अमेरिका, वज्र प्रहार भारत अमेरिका, धर्म गार्जियन भारत और जापान के बीच में। मित्र शक्ति की बात करें, भारत और श्रीलंका के बीच में होती है मित्र शक्ति। और प्रबल दोस्ती की बात करते हैं, भारत और कजाकिस्तान के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है। अब आप लोगों से कुछ क्वेश्चन रहेंगे, ये आप जवाब देंगे। जैसे काजिंद, काजिंद से क्या बना? कज, काज से बना कजाकिस्तान और इंड से बना इंडिया। तो कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में होने वाले डिफेंस एक्सरसाइज जिसको काजिंद बोलते हैं, ठीक है। सिम्बैक्स, सिम्बैक्स जो है ये सिंगापुर और इंडिया के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है सिम्बैक्स। वहीं पर इम्बैक्स की बात करें तो ये भारत और Myanmar, I for India, M for Myanmar. यहां पर क्या है, सिंगापुर इंडिया और आ, के बीच में, सिंग, सिम्बैक्स सिंगापुर और इंडिया के बीच में होने वाली है, और इम्बैक्स इंडिया और म्यांमार के बीच में होने वाली एक एक्सरसाइज है। सिटमैक्स की बात करते हैं, अभी मैंने बताया, आप कमेंट करके बताएं सिटमैक्स किन तीनों देशों के बीच में होता है। स्लीनेक्स, S L for Sri Lanka, I N for India, Sri Lanka और इंडिया के बीच में। विनबैक्स वियतनाम और इंडिया के बीच में। कॉप भारत और अमेरिका, कोंकण भारत और ब्रिटेन। अब आप मुझे दोबारा से बताएंगे काजिंद किसके बीच में होता है, कमेंट करें काजिंद। सिम्बैक्स किन तीनों देश, किन दो देश के बीच में होता है। इम्बैक्स किन दो देश के बीच में होता है। सिटमैक्स किन तीन देश के बीच में होता है। स्लीनेक्स किन दो देशों के बीच में होने वाला है। विनबैक्स किन दोनों देशों के बीच में होने वाली एक्सरसाइज है। कॉप भारत अमेरिका के बीच में होता है और कोंकण भारत और ब्रिटेन में। तो दोस्तों यहां पर मैंने आपके सारे और इंपॉर्टेंट अगर क्वेश्चन आएगा तो यहां से होगा, कवर करा दिए हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। अगला वीडियो आप लोगों का जो होगा वो भारतीय संविधान संशोधन से होगा, और उससे भी पहले आज एक और वीडियो आप लोगों का आएगा डेढ़ बजे, जिसमें मैं आप लोगों को नंबर सीरीज वगैरह की अच्छे से प्रैक्टिस कराऊंगा। डेढ़ बजे थोड़ा सा रीजनिंग की प्रैक्टिस करते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स आइएगा।
जिन लोगों का सात तारीख से एग्जाम है उनको एक और फाइनल टच देते हैं आज दोपहर डेढ़ बजे और रात को नौ बजे। Thank you guys. पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके बताएं ये वीडियो आप लोगों के लिए कैसा रहा। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए हमारा Telegram All India Students Community को ज्वाइन करें। डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में लिंक भी आप लोगों को अवेलेबल करा दिया गया है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आप सिर्फ ये चीज़ें अपने तक ना रखें, दूसरों तक जरूर शेयर करें, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग। अगर आपके द्वारा शेयर की गई किसी वीडियो से किसी भाई का एक या दो क्वेश्चन ठीक हो जाता है तो समझिएगा आपको दुआएं मिलेगी और आपके पेपर में थोड़ा सा दुआओं का भी जरूरत है। तो कर भला हो भला, तो करो शेयर, करो लाइक। थैंक यू गाइज, जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all, bye bye.